स्वागत है आपका मेरे किचन में। तो आज की जो रेसिपी है वो है कढी पकौड़ा। ये जो रेसिपी है हर जगह अलग-अलग तरीके से बनती है, लेकिन जो आज की रेसिपी है ये मेरे घर की रेसिपी है। एक बार आप ज़रूर बना के देखिएगा, आपको बहुत टेस्टी लगेगा और आप कमेंट करके ज़रूर बोलेंगे कि रेसिपी बहुत टेस्टी है। चलो स्टार्ट करते हैं हम अपनी रेसिपी।
pakora बनाएंगे उसके लिए हमने यहाँ पे एक कप बेसन लिया है, तो इस बेसन को हम डाल देंगे। उसके बाद अजवाइन मैंने यहाँ पे थोड़ा सा क्रश करके डाला हुआ है। इसके बाद नमक अपने स्वाद के अनुसार, हाफ टेबल स्पून लाल मिर्च और थोड़ी सी हल्दी डाल दीजिए। इसको पहले अच्छे से मिला दीजिए। इसके बाद पानी आपको उतना ही डालना है जितनी आपको ज़रूरत हो। पहले आप थोड़ा सा पानी डालिए, उसको घुमा के मिलाइए, फिर कम लगे कि और ज़रूरत है आप और मिलाइए। इससे लम्स नहीं बनते और अच्छा पेस्ट बनता है। आपको इसको अच्छे से पेस्ट बनाना है, घुमाना है इस तरह से, तभी आपके पकौड़े एकदम सॉफ़्ट बनेंगे और अच्छे बनेंगे। अब इसको हम यहाँ पे पंद्रह मिनट रेस्ट के लिए छोड़ देंगे। तब तक हम यहाँ पे कढ़ी की PREPRATION करते हैं। यहाँ पे मैंने एक कप दही डाली है इसको। इसके बाद हमने यहाँ पे तीन चम्मच बड़े चम्मच बेसन डाला हुआ है। इसके बाद नमक अपने स्वाद के अनुसार आप डाल दीजिए, हाफ टेबल स्पून RED CHILLI और हाफ टेबल स्पून हल्दी। इसको पहले अच्छे से मिला दीजिए। लम्स इसके जितने भी हैं आप इसको हटा देना है, अच्छे से मिला देना है। ये देखिए एक भी लम्स नहीं बचना चाहिए। इसके बाद आप पानी, मैंने यहाँ पे एक लीटर डाला है। अगर आपको पतला पसंद है तो आप और भी पानी ऐड कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने पूरा पानी डाल दिया है और अच्छे से फेंट दिया है। इसके बाद यहाँ पे मैंने तीन टेबलस्पून मस्टर्ड ऑयल डाला है। मस्टर्ड ऑयल से बहुत अच्छा फ्रेगनेंस आता है। यहाँ पे मैंने मेथी डाली है, जीरा डाला है और अदरक लहसुन का पेस्ट डाला है। अदरक लहसुन के पेस्ट से बहुत अच्छी खुशबू आती है। जितने भी मैंने यहाँ पे डाला है पिंच ऑफ ही डाला है, तो आप इस चीज़ का ध्यान रखिए। इसके बाद यहाँ पे मैंने जो पेस्ट बनाया था वो मैं डाल रहा हूँ। सब एक ही बारी में डाल दीजिए। इसके बाद उबाल आने का हमें वेट करना है। बचा हुआ भी मैंने डाल दिया था। अब देखिए यहाँ पे उबाल आ रहा है। कम से कम पंद्रह मिनट बाद ये उबाल आना स्टार्ट हुआ है। आपको मीडियम आंच में बनाना है। अगर आपको लगता है कि आप जल्दबाज मतलब जल्दी में हैं आप और जल्दी खाना है तो आप तेज़ आंच में भी बना सकते हैं। वैसे तो मीडियम आंच में ही अच्छा कढ़ी बनता है। अगर आप चाहें तो तेज़ आंच में भी बना सकते हैं। जैसे एक उबाल यहाँ पे आ चुका है। इसके बाद आप चलाना बंद कर देंगे, कोई इशू नहीं है। इसके बाद यहाँ पे एक ढक्कन से आप ढक दीजिए और इसको बीस मिनट के लिए छोड़ दीजिए। बीस मिनट मैंने यहाँ पे छोड़ दिया था। आप देखिए यहाँ पे किस तरह से एकदम गाढ़ा हो चुका है ये। अगर आपको गाढ़ा ज़्यादा लग रहा है तो आप पानी ऐड कर सकते हैं इसमें। अब देखिए जो पेस्ट है पकौड़ा बनाने के लिए इस तरह से रेडी हो चुका है। अब यहाँ पे एक एक करके हम सारे पकौड़ा डाल देंगे।
पकौड़े के लिए मैंने तेल यहाँ पे कम ही लिया है, क्योंकि जब हम पकौड़े बनाते हैं तो फूल के जो इसमें एक बबल्स बनते हैं और एक छोटे-छोटे से छेद बनते हैं, जैसे आपने देखा है इसमें, तो इसके ज़रिए यहाँ पे कढ़ी जाती है और जो हमारे पकौड़े हैं एकदम फ्लफ़ी बनते हैं और जब कढ़ी अंदर जाती है तो स्वाद भी उस कढ़ी का पूरे अच्छे तरीके से आता है। तो इस चीज़ का हमें ध्यान रखना है कि तेल हमें कम ही डालना है, ज़्यादा डालने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है हमें। हमारे पकौड़े एकदम रेडी हो चुके हैं, देखिए कितने सुंदर लग रहे हैं। अब इस कढ़ी में हम पकौड़े सारे डाल देंगे। इसके बाद यहाँ पे मैंने एक टेबलस्पून घी लिया है, इसमें हमने मेथी दाना डाल दिया है। इसके बाद हम थोड़ा सा जीरा डाल देंगे। इसके बाद मिर्च दो चार तोड़ के डाले मैंने। इसके बाद हींग, थोड़े से कढ़ी डाल के आप इसको थोड़ा सा तड़का दीजिए। इसके बाद देगी मिर्च डालना है आपको हाफ टेबल स्पून कलर के लिए। इसके बाद आप इसमें देखिए डाल दीजिए और देखिए कितना अच्छा कलर आ रहा है। अब ये एकदम तैयार है खाने के लिए। आप इस लोग इसको आराम से पाँच छः लोग खा सकते हैं। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। Thank you.